सही दिशा में किया गया अच्छा कर्म मनुष्य का वर्तमान और भविष्य दोनों ही बदल देता है। तो अच्छे कर्म की ओर एक कदम बढ़ाते हुए हम आपका स्वागत करते हैं। नमस्कार है, wonderful morning to all my lovely viewers. बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने morning live show Bihar Bihan में। और आज की सुबह आपके साथ में, यानी आज की सुबह आपके साथ है प्रेरणा। नए दिन की शुरुआत हो चुकी है, आज दिन है गुरुवार। उम्मीद करते हैं कि आज के दिन आपके साथ कुछ बेहतर हो, कुछ अच्छा हो। हमारी आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। और इसी के साथ हम अपने कार्यक्रम का आगाज़ कर चुके हैं। और आप बखूबी जानते हैं कि जब हम कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं, हमारी ये कोशिश होती है कि हम आपके साथ कुछ बेहतर साझा करें, कुछ अच्छा साझा करें, ताकि उसके प्रभाव आपके जीवन पर पड़े और आप उसका लाभ उठा सकें। जी हाँ, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रही हूँ। हम हर रोज़ आपके साथ साझा करते हैं एक अनमोल वचन। तो आज हम आपके साथ साझा कर रहे हैं एपीजे अब्दुल कलाम के अनमोल वचन। आइए नजर डालते हैं।
डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था, मैं इस बात को स्वीकार करने के लिए तैयार था कि मैं कुछ चीजें नहीं बदल सकता।
तो आज हमने स्टूडियो में आमंत्रित किया है एक बे, बेहद ही ख़ास शख्सियत को, बहुत ही प्यारी सी शख्सियत को, जिनका आ, जिनका आ, कह सकते हैं कि संबंध कला से है। आप कंटेम्प्ररी आर्ट की कलाकार हैं, आप समकालीन कला से जुड़े हुए, चित्रकला से आपका संबंध है। आज हमारे साथ कार्यक्रम में बहुत ही सौम्य और बहुत ही एक प्यारा सा चेहरा मौजूद है। मैं स्वागत करना चाहूँगी सोमा आनंद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार और बहुत बहुत धन्यवाद प्रेरणा जी आपका और बिहार विहान का, जिन्होंने मुझे इस कार्यक्रम में आमंत्रित किया है।
आ, सोमा जी कहते हैं कि सबसे जितनी भी आ, कला की जितनी भी विधाएं हैं उनमें सबसे लोकप्रिय विधा जो है वो चित्रकला है और आप एक चित्रकार हैं।
जी।
हम बहुत सारे विषयों पर बात करेंगे, लेकिन आपकी हमने जो भी कलाएं देखी हैं, जो भी पेंटिंग्स देखी हैं, आप कंटेम्प्ररी आर्ट पे आप फोकस करती हैं और उसको ध्यान में रखकर उसे केंद्रित करके आप अपनी जितनी भी कला है आप उसका निर्माण करती हैं, आप उसे रचती हैं, गढ़ती हैं।
जी। जी। जी।
लेकिन एक ख़ास बात है कि आपने नीले रंग का इस्तेमाल पूरे अपनी जितनी भी आपकी चित्रकारी है उसमें किया है।
जी।
जानना चाहूँगी इसके पीछे की क्या ख़ास वजह है?
जी बिल्कुल, मेरी जो भी पेंटिंग्स है मोस्टली जो मैं फीमेल कैरेक्टर्स के साथ काम करती हूँ तो उनका रंग मैंने नीला दिया हुआ है।
हम्म।
नीला मेरा पसंदीदा रंग भी है और इसके पीछे कारण तो कई हैं। पहले मैं जो अच्छी चीज़ें हैं वो बताना चाहूँगी कि नीला रंग जो है इसका संबंध है जल से, आकाश से, शांति से, गहराई से, इन चीज़ों की प्रत, का प्रतीक होता है नीला रंग। तो मेरी जो भी जो कैरेक्टर्स हैं, जो विमेंस को मैं कैनवस पे लेके आती हूँ, उनके हर चीज़ों में, उनके एक शख्सियत में बहुत गहराई है। और कहते हैं ना कि नीला रंग जो है ईश्वर का भी प्रतीक है। हमारे जो भगवान हैं जिन्हें हम पूजते हैं, उनको नीला रंग हमने दिया हुआ है। और कहा गया है कि जिस तरह महादेव हैं, उन्होंने विष को पिया और नीले रंग को वो समाहित करके, वो विष को समाहित करके वो नीलकंठ कहलाए।
सोमा जी, आपका पुनः स्वागत कार्यक्रम बिहार बिहान में।
नमस्ते। जी।
और हम बात कर रहे थे नीले रंग की और उसके पीछे के कारण का आप जिक्र कर रही थी, हम जानना चाहेंगे आपसे।
जी। जी। जी बिल्कुल, नीला रंग जैसे कि मैंने बताया कि मेरा पसंदीदा रंग है और मैं इसे कैनवस पे एक्सटेंसिवली यूज़ करती हूँ और मेरी जो कलाकृतियाँ हैं उसमें जो स्त्री पात्र हैं उनका रंग नीला है। तो यहाँ मैं बताना चाहूँगी कि जैसे महादेव ने अमृत मंथन के समय विष को पी लिया था और वो नीलकंठ कहलाए, उनका रंग नीला हो गया, उसी तरह हम स्त्रियाँ जो हैं हर दिन थोड़ा ना थोड़ा विष को अपने अंदर समाहित करती हैं और यही विष हमारे अंदर जाकर जो नेगेटिव एलिमेंट्स को ख़त्म करते हुए पॉजिटिविटी देता है और हम स्त्रियाँ नीली हो जाती हैं।
हम्म, बहुत अच्छी बात कही आपने और बहुत अच्छे से आपने विस्तार में बताया। अमूमन ये होता है स्वाभाविक तौर से कि जो स्त्रियाँ होती हैं, कहते हैं कि वो सौम्यता का प्रतीक है और गुलाबी रंग का लोग चयन करते हैं ज़्यादातर महिलाएं जो उनका पसंदीदा रंग भी गुलाबी होता है, लेकिन आपने कहा कि आपका नीला रंग पसंदीदा है।
जी, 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 जी। जी, बिल्कुल सही कहा आपने कि जनरली पिंक कलर्स, गुलाबी रंग जो है उसे हमें फेमिनिन एसोसिएट करते हैं। जो लड़कियां हैं कहते हैं कि उन्हें गुलाबी रंग बहुत पसंद है, पर नीला रंग जो है वो हमें, जो गुलाब की कोमलता है और नीला रंग हमें जो है मजबूती देता है।
हम्म, हम्म।
तो मेरा ये सोचना है, इसलिए मैं नीले रंग का बहुत ज़्यादा प्रयोग करती हूँ।
चलिए, अगर मैं जानना चाहूँ समकालीन कला, कंटेम्प्ररी आर्ट जिसे कहते हैं, और वर्तमान के दिनों में इसकी लोकप्रियता काफ़ी बढ़ रही है और बहुत सारे चित्रकार जो हैं, कला प्रेमी जो हैं, वो इस दिशा में बहुत सारे कार्य कर रहे हैं।
जी, जी, जी,
कुछ बताना चाहेंगे आप समकालीन कला क्या है?
जी। जी, बिल्कुल। ये समकालीन कला, कंटेम्प्रेरी आर्ट जिसे हम कह रहे हैं, वो एक तरह से आप कह सकते हैं कि वो हमारी आज की कला है, आज के परिवेश की कला है। जो हम जितने चित्रकार हुए हैं, सब अपने-अपने एक तरीके से उन्होंने काम किया है, अपना एक सिग्नेचर स्टाइल है उनका, नई-नई चीज़ों का उन्होंने प्रयोग किया है। पहले के टाइम में शुरुआती दौर में जब केव पेंटिंग्स हुआ करती थी या जब कागज़ पे या कुछ चित्र बनाते थे लोग, तो ज़्यादातर उसमें आपको वेजिटेटिव कलर्स का प्रयोग होता था, जो ऑर्गेनिक कलर्स होते हैं। पर इधर के सालों में कुछ कई सालों से मैं कह सकती हूँ कि बहुत तरह के रंग, बहुत तरह के मीडियम्स आ गए हैं। ऑयल कलर्स है, एक्रिलिक है, वाटर कलर्स है, चारकोल है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उन सब का प्रयोग चित्रकार जो है अपनी सुविधा, अपनी रुचि के अनुसार करते हैं और उनसे अपनी बातें कहने का प्रयास करते हैं। और इसके साथ-साथ ही है जो जो भी हम आजकल के परिवेश में जो देखते हैं, जो हमारे आसपास घटित हो रहा है या जो चित्रकार हम जैसे चित्रकार जो फ़ील करते हैं, जो हम पढ़ते हैं, देखते हैं, हमारे अंदर की जो संवेदना है, वो जब हम व्यक्त करते हैं कैनवास पे, तो वो समकालीन कला के ही थ्रू आती है। तो उसे कह सकते हैं कि वो समकालीन कला है। और बहुत सारी टॉपिक्स हैं, जो सब्जेक्ट्स हैं, बहुत लोग हैं जो आजकल के जो बर्निंग टॉपिक्स है, जैसे एनवायरनमेंट पे, आपकी प्रकृति पे जो बहुत सारी विनाश हो रही है। कोरोना काल में भी बहुत से चित्रकारों ने उसे भी अपने कैनवस पे लिया था। तो ये सब कुछ समकालीन कला के ही अंतर्गत आता है। तो हम कह सकते हैं कि समकालीन कला हमारी कला है, आज की कला है, अपना आज का नज़रिया है जिसे हम चित्रकार पेश करते हैं।
हम्म। जी, सोमा जी, ये जानना चाहूँगी कि एक एक कला के निर्माण में जब आप एक पेंटिंग करती हैं, उसके निर्माण में आपको अ, कितना वक्त लग जाता है? और ये भी जानना चाहूँगी कि आ, अगर आपने अगर बनाने का कुछ सोचा, कुछ भी ड्रॉ करने का सोचा आपने, कूची उठाई, तो आइडिया कहाँ से क्या आते हैं? जैसा आपने कहा कि आप करंट में जो भी ऐसी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द घटित हो रही हैं, तो आपके मन में क्या, किन बातों को ध्यान में रखकर आप बनाती हैं?
जी। जी, बिल्कुल। ऐसे तो देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें अट्रैक्ट करती हैं, जो हमें इन्फ्लुएंस करती हैं, जिनका प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता रहता है। तो उन सब चीज़ों में ही अचानक से या कभी बैठे-बैठे ख़्याल आता है कि हमें इस इस टॉपिक पे हम काम कर सकते हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है या कोई ऐसी इमोशंस है जो हम एक्सप्रेस करना चाहते हैं, तो हम चित्रकार तो लिखें चाहे ना लिखें, पर अपने चित्रों के माध्यम से बहुत कुछ बताते हैं।
हम्म, हम्म।
तो वो जो आइडिया है, आप कह सकते हैं कई बार जब मैं कुछ पढ़ रही होती हूँ या कभी कई बार मैं टीवी देख रही होती हूँ या मैं कहीं जा रही होती हूँ, तो भी बहुत सारे आइडियाज़ या बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे इन्फ्लुएंस करती है और मुझे लगता है कि नहीं, मुझे इन पे काम करना चाहिए।
हम्म,
और कई बार मैं बैठ के सोचती भी हूँ कि मुझे इन सब चीज़ों पे काम करना है, तो वो मुझे कैसे करना होगा, मैं उसे कैसे दिखाऊँगी। तो जनरली हम जो है एक रफ़ स्केच बना लिया करते हैं। जब भी जैसे आइडियाज़ आए ना, तो हम एक रफ़ स्केच जनरली बना लिया करते हैं।
हम्म।
तो एक कागज़ कलम जो है हमारे सिरहाने, हमारे बैग में हमेशा साथ में ही चलती है।
अरे वाह! ये तो वैसी बात हो गई जैसे कि राइटर्स होते हैं, अगर उनके मन में थॉट आते हैं तो वो उसे नोट डाउन या पेन डाउन कर लेते हैं और बिल्कुल ये बहुत अच्छा लगा आपसे जानकर।
तो जी। जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी, आप बताएँ।
हाँ, बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह से राइटर्स को भी ऐसे थॉट्स आते हैं ना, हम चित्रकार को आते हैं, अगर उसे पेन डाउन ना करें तो कई बार क्या होता है कि फिर हम थोड़ा उसे भूल जाते हैं, भटक जाते हैं। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है कि अपने थॉट्स को उसी समय पेन डाउन कर लें या एक छोटा-सा रफ स्केच सा बना लें।
हाँ, हाँ। हम्म, और कितना वक्त लग जाता है एक पेंटिंग, एक इस तरह की कलाकृति को तैयार करने में?
हाँ, ये तो मतलब ऐसे डिपेंड करता है प्रेरणा जी कुछ पेंटिंग्स जो हैं वो 2-3 दिनों में भी बन जाती है, कुछ पेंटिंग्स जो है उन्हें लंबा वक़्त लगता है। कई बार हम बनाते हैं, फिर छोड़ देते हैं, फिर उस पे काम करते हैं, फिर छोड़ देते हैं, फिर लगता है कि नहीं अभी थोड़ा और काम करने का ज़रूरत है, बहुत सारी चीज़ें एलिमेंट्स उसमें ऐड करने की ज़रूरत है। तो ये एक सतत चलने वाला प्रोसेस है और कई बार ऐसा भी होता है कि हम वर्कशॉप्स में पार्टिसिपेट करते हैं।
हम्म, हम्म,
अभी कोरोना टाइम में बहुत सारे ऑनलाइन वर्कशॉप्स हुए, वन डे वर्कशॉप, जिसमें हमें एक सिटिंग में पेंटिंग्स बनानी होती थी, तो वो भी है, 1-2 घंटे में भी हम पेंटिंग्स बनाते हैं।
हम्म, हम्म।
तो ये बस चलता रहता है अपने माहौल और सब्जेक्ट्स के हिसाब से।
अपने माहौल और अपने सब्जेक्ट के हिसाब से बिना शब्द, बिना स्वर के आप अपनी मन की भावनाओं को व्यक्त कर रहे हैं और इतनी खूबसूरती से व्यक्त कर रहे हैं।
जी। हाँ जी।
ऐसा कार्य एक चित्रकार ही कर सकता है। सोमा जी, अ, जानना चाहूँगी कि कितना कठिन होता है ये, जैसा कि बिना कुछ कहे, बिना शब्द, बिना स्वर के अपनी भावनाओं को व्यक्त कर देना, अपनी पीड़ा या अपना हर्ष या जो भी मन में जो द्वंद्व चल रहा है उसे कूची से कैनवस पर उतारना, ये कितना कठिन है या कितना आसान है आपके लिए?
जी, एज़ अ पेंटर मैं कह सकती हूँ कि हम बहुत सारी बातें जो महसूस करते रहते हैं, जो बताना चाहते हैं, वो अपनी पेंटिंग्स के माध्यम से ही कहते हैं। और हमारी अपनी एक भाषा होती है, हर चित्रकार की अपनी एक भाषा होती है, वो अपने तरीके से अपनी बातों को कहता है। तो कई बार जब द्वंद्व कुछ चलता होता है मन के अंदर और हम उसे उतारना चाहते हैं कैनवस पे, तो मैं ये बात बिल्कुल मैं इस बात को एक्सेप्ट करती हूँ कि बहुत बारी कुछ चीज़ें आसान नहीं होती हैं, हमें मुश्किल होता है जो हम एग्जैक्ट सोच रहे हैं या फील कर रहे हैं उसे हूबहू कैनवस पे डालें। कई बार टेक्निक्स का भी इशू हो जाता है और कई बार जो होता है कि हम जितनी शिद्दत से कोई चीज़ को फील कर रहे हैं वो हमारे कैनवस पे नहीं आ रहा है, तो ये भी एक लर्निंग प्रोसेस होता है हमारा।
हम्म, हम्म। क्या बात है। अ, सोमा जी, आप एक कलाकार हैं, चित्रकार हैं और इसके इतर आप लिखने का भी आप अ, शौक़ रखती हैं, ये हुनर भी आपको है। अ, मैं चाहूँगी कि आप अपनी कोई रचना, कोई पसंदीदा रचना हमारे साथ आप ज़रूर साझा करें।
जी बिल्कुल प्रेरणा जी, मैं थोड़ा बहुत लिखती भी हूँ और ज़्यादातर मैं जो भी मैंने लिखा है, जो पंक्तियाँ, जो पोइट्रीज़ मैंने लिखी है, अपनी पेंटिंग्स के साथ ही मैंने उसको लिखा है। तो मैं पेंट भी करती हूँ, उसके साथ-साथ उनके बारे में थोड़ा बहुत मैं लिखती भी हूँ। तो जैसा कि आपने शुरुआत में ज़िक्र किया था नीला रंग और मैंने बताया था कि नीली स्त्रियाँ क्यों नीली होती हैं, तो इस पे मेरी एक कविता है, इस पे मैंने सीरीज़ पे काम किया है, बहुत सारी पेंटिंग्स बनाई है।
हम्म,
इस पे मेरी कविता है नीली होती स्त्रियाँ, वो मैं आपको अभी सुनाती हूँ।
ज़रूर, ज़रूर।
नीली होती स्त्रियाँ, स्त्रियाँ ठीठ होती हैं, कुचली जाती हैं पितृसत्ता के पत्थरों से, पीपल बनकर फूट पड़ती हैं आँगन दलान चबूतरे से, बो देती हैं अपनी गहरी जरें। मार दी जाती हैं जन्मते कोख से गिरा देते हैं, आकार लेने लगती हैं असंख्य परख नलियों में किसी महँगे अस्पताल के ठंडे बक्से में। बंद कर देते हैं दीवारों के बीच, ज़बरदस्ती छीन लेते हैं आवाज़, कागज़ों पे उगलती हैं शोले और बहा देती हैं अनगिनत रंग कोरे कैनवस पर। घोलते हैं जहर हवा में, करते हैं निरंतर विश्वमन, पी लेती हैं बूंद बूंद, स्त्रियाँ नीली हो जाती हैं।
वाह, बहुत सुंदर। क्या सुंदर से, कितनी खूबसूरती से आपने जो स्त्री मन और जो स्त्री व्यथा है और जो अब वर्तमान समय में या ये कहूँ या फिर युगों युगों से जो चला आ रहा है स्त्रियों के साथ, आपने उसे दर्शाया है अपनी कविता में इस भाव को।
जी। जी।
बहुत सुंदर। अ, जानना चाहूँगी आपसे एक और बात सोमा जी की, अगर मैं आप समकालीन कला अ, से संबंधित आप जितनी भी आपकी कला है, आप पेंटिंग्स बनाती हैं, वर्तमान के दौर में बहुत सारे नए-नए प्रयोग हो रहे हैं, जो अभी नए युवा आ रहे हैं, आप जैसे युवा कलाकार बहुत सारे नए प्रयोग कर रहे हैं, आप इसे कितना बेहतर मानती हैं कला के क्षेत्र में?
जी, शुक्रिया। हम्म। जी। जी। जी, बिल्कुल अ, जैसे हर विधा है उसी तरह चित्रकला विधा में भी बहुत सारे प्रयोग हो रहे हैं और ये प्रयोग होने भी चाहिए, क्योंकि कहते हैं कि चित्रकार और अपने मन की रचना करता है और रचना करते वक्त कोई पेंटिंग्स बनाते वक्त ऐसे कोई बाउंडेशन नहीं होने चाहिए कि सर्टेन कलर्स ही यूज़ करना है, सर्टेन फॉर्म्स में ही यूज़ करना है। तो अपने हिसाब से नए-नए प्रयोग सारे चित्रकार कैनवस पे करते आए हैं। तो मैंने भी देखा है कि बहुत सारी नई विधाएँ, बहुत सारी नई चीज़ें अब कैनवस पे आने लग गई हैं। मैं भी मोस्टली एक्रिलिक और ऑयल में काम करती हूँ और साथ ही साथ चारकोल में भी मैं काम करती हूँ कैनवस के ऊपर। और चारकोल के जो एलिमेंट्स होते हैं वो मेरे सिग्नेचर स्टाइल है। तो जब भी मैं काम करती हूँ, मेरी पेंटिंग्स होते हैं, तो उसमें चारकोल के कुछ एलिमेंट्स ज़रूर होते हैं। और साथ ही साथ मैं यहाँ बताना चाहूँगी कि अ, मैं ऐसे मतलब मिथिला क्षेत्र से बिलोंग करती हूँ, तो ये जो मिथिला पेंटिंग है, मधुबनी चित्रकला शैली जिसे आमतौर पे लोग जानते हैं, वो हमारे मिथिला में घर-घर में हमारे सबके अंदर हमारे खून में है।
हम्म। जी।
तो भले ही मैं समकालीन कला के क्षेत्र से हूँ, मैं समकालीन कला में काम करती हूँ, पर ये मिथिला पेंटिंग्स के जो एलिमेंट्स हैं, जो बेसिक उसकी चीज़ें हैं, वो मेरी पेंटिंग्स में रहती ही है, किसी न किसी फॉर्म में वो मेरी पेंटिंग्स में रहती है। तो इसी प्रकार जो नए चित्रकार हैं, जो युवा हैं, वो बहुत सारी नए-नए प्रयोग कर रहे हैं, बहुत सारी नई चीज़ों को ला रहे हैं अपने कैनवस पे। इनफैक्ट जब आजकल जो कोई भी एक कला प्रतियोगिता होती है या कोई एग्जीबिशन होती है, तो उसमें एक जो कैटेगरी है वो न्यू मीडिया करके भी ऐड होने लग गई है, जिससे कि जो आर्टिस्टों हैं उनको मतलब ये स्वतंत्रता मिले कि वो जिस भी विधा में काम करना चाहते हैं तो उसे वो बखूबी दिखा सकते हैं।
सोमा जी, जानना चाहूँगी, अभी आपने जिक्र किया कि आप मधुबनी हैं, मधुबनी से बिलोंग करती हैं, मिथिलांचल से आपका रिश्ता है, तो ये स्वाभाविक हो जाता है कि मिथिलांचल हमारे बिहार का एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पर रचा जो है र, कला जो है वो रचा बसा सा है, मिट्टी मिट्टी में है।
जी। रचा बसा जी।
तो आपने भी कहा कि आपके खून में ये वहाँ से आया है, तो ये बात तो स्पष्ट हो गई।
जी।
लेकिन ये जानना चाहूँगी कि कब आपकी ये जो रुचि है या फिर ये जो माहौल है, कब इसे आपने गंभीरता से लेना शुरू किया और आपको कब लगा कि आपको एक चित्रकार बनना है या चित्रकार वाली कोई कल आपके भीतर, वो आपके जीन में, आपके खून में ये क्वालिटी है?
जी, ऐसे तो मतलब पेंटिंग्स, ड्राइंग्स ये शुरू से ही मैं बचपन से ही कहूँगी मैं कि बचपन से करते आ रही हूँ, हमेशा से करती आ रही थी और मेरा ये फेवरेट मीडियम था एक्सप्रेशन का, तो मैं जब भी कुछ चीज़ें होती थी तो मैं आर्ट के थ्रू ही एक्सप्रेस करती थी अपने आप को। तो करती तो मैं शुरू से आई हूँ, पर मैं यहाँ आपको ये भी बता दूँ कि मैंने आर्ट की कोई विधिवत शिक्षा नहीं ली है। मेरे पास बीएफए या मैं आर्ट कॉलेज में नहीं गई हूँ, डिग्री नहीं है मेरे पास। तो मैंने खुद से ही मतलब अपने आप को एक्सप्लोर करते हुए ही सीखा है। और हाँ, इनमें जो मास्टर्स हैं, जो हमारे पेंटिंग्स के जो बड़े-बड़े कलाकार हैं, उनकी कलाकृतियों को मैंने देखा है, बखूबी समझा है। और हमारे आसपास के जो हमारे अ, साथी कलाकार हैं, जिनके साथ हम उठते बैठते हैं, जिनकी पेंटिंग्स देखते हैं, तो उन सब का भी बहुत प्रभाव हम पे पड़ता है। उनको काम करते देख के भी हमें बहुत प्रेरणा मिलती है, ऊर्जा मिलती है कि हमें भी करना है। और मैं ये कहूँगी कि ऐसा नहीं कि मैं मतलब कलाकार बनना चाहती थी या मैं आर्ट फील्ड में ही जाके कुछ करूँ, ऐसा मतलब कभी मैंने सोचा नहीं था। मैं पेंटिंग्स करती थी, एक नैसर्गिक तरीके से मैं अपना काम करती थी। फिर एक समय आया कि जब मैं बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ा ज़्यादा टाइम देने लग गई। आफ्टर मैरिज मैंने इस पे और भी ज़्यादा टाइम दिया मैंने। उससे पहले पढ़ाई लिखाई में काफ़ी समय जाता था। मैं पटना विमेंस कॉलेज से पास आउट हूँ और आर्ट कॉलेज में मैं नहीं ले सकी एडमिशन। उस समय हमारे परिवार के लोगों ने भी कहा कि नहीं, पढ़ाई पहले कर लो, ये तो साथ-साथ चलता है।
हम्म, हम्म,
तो मैं करती आ रही थी, पर उसके बाद जब धीरे-धीरे ऐसा हुआ कि माहौल बनता गया और परिस्थितियाँ अनुकूल होती गई, तो मुझे लगा कि नहीं, कि जब मैं पेंटिंग करती हूँ, मैं चित्रकार हूँ, तो मुझे अपना काम लोगों को भी दिखाना है, लोगों तक भी लाना है। मैं अपनी बात अपने अच्छे से कहूँ, मैं दिखाऊँ उनको। तो फिर मैं ग्रुप पेंटिंग्स एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेट करने लगी। बहुत सारे आर्ट एग्जीबिशंस और कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करने लगी। तो धीरे-धीरे कब सारी चीज़ें जुड़ती गई और मैं एक कलाकार के रूप में स्थापित हो गई।
चलिए, आपको बहुत सारी शुभकामनाएँ। सोमा जी, अ, आपने अभी एग्ज़िबिशन्स की बात की कि आपने एग्ज़िबिशन्स में आपने भाग लेना शुरू किया, कॉम्पिटिशन्स में भाग लेना शुरू किया।
जी, धन्यवाद। जी। जी। जी।
ज़ाहिर तौर से कि आपका मनोबल बढ़ा होगा, जब आपको प्रोत्साहन मिलती है तो स्वाभाविक रूप से हमारा मनोबल बढ़ता है।
जी। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अ, वर्तमान के दिनों में बिहार में ख़ास तौर से हमारे शहर में भी ऐसे एग्ज़िबिशन्स की जो है शुरुआत हुई है, जिसका कित आप क्या बताना चाहेंगे, इसका कितना लाभ मिल पा रहा है जो कलाकार हैं उन्हें?
जी। जी, बिल्कुल। अभी का टाइम जो है इधर कुछ सालों में जो है मैंने देखा है कि यहाँ पटना में भी एक आर्ट का बहुत अच्छा माहौल तैयार हुआ है और यहाँ काफ़ी सारी आर्ट एक्टिविटीज़ होती है। ये बिहार म्यूज़ियम भी जब से ओपन हुआ है तो गवर्नमेंट ने भी बहुत सारी आर्ट एक्टिविटीज़ वहाँ पे करानी शुरू कर दी है। बाहर के जो बड़े-बड़े आर्टिस्ट हैं जिन जिनका काम हम जनरली ऑनलाइन ही देख पाते थे या कभी बाहर गए किसी गैलरी में गए देख पाते थे, उनको वर्कशॉप में हमने रूबरू काम करते हुए देखा है, उनकी चीज़ों को देखा समझा है। साथ ही साथ अ, हमारा ललित कला अकेडमी गैलरी है, वो समय-समय पर एग्ज़िबिशन्स ऑर्गेनाइज़ करता है और वहाँ पे कोई भी चित्रकार है वो अपनी एक एग्ज़िबिशन्स वो चाहे ग्रुप में हो या एकल प्रदर्शनी है तो वो आयोजित कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का बहुत ही पॉजिटिवली प्रभाव पड़ता है हम सारे जो कलाकारगण हैं और ख़ासकर जो युवा हैं, जो आर्ट कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, जो अभी सीख रहे हैं, जिनका प्रोसेस चल रहा है एक चित्रकार बनने का, तो उनको बहुत बहुत ज़्यादा ही लाभ मिल रहा है इन सब चीज़ों का। एक माहौल से उनके अंदर एक प्रेरणा और एक ऊर्जा का भी संचार है, कह सकते हैं हम ऐसा कि वो बहुत मोटिवेटेड फील कर रहे हैं। इनफैक्ट हम लोग भी बहुत मोटिवेटेड होते हैं अ, कलाकारों को काम करते देख के, चाहे वो हम खुद करें या हमारे साथी कलाकारगण करें या सीनियर्स करें, इवन कि जूनियर्स करें, तो इन सब का बहुत ही पॉजिटिव प्रभाव मैं कह सकती हूँ कि पड़ रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल। युवा कलाकार हैं, जो यूथ हैं, जो अभी जिनकी रुचि है कला क्षेत्र में, चित्रकारी में, आप उन्हें कुछ सुझाव देना चाहेंगी? आपने जैसा कि कहा कि आपने कोई इसकी विधिवत शिक्षा नहीं ली है, तो बहुत सारे ऐसे युवा हैं, उन्हें क्या ऐसा लगता है कि वो बिना शिक्षा के कुछ बेहतर कर सकते हैं इस क्षेत्र में?
जी। देखिए, हालाँकि मैंने नहीं ली है कोई विधिवत शिक्षा और अ, निरंतर काम करते हुए खुद से हर कैनवस पे सीखते हुए ही मैं आगे बढ़ी हूँ। पर मेरे ख़्याल से जो भी युवा हैं आजकल के, जो आर्ट कॉलेज जा रहे हैं या वो कहीं न कहीं उन्हों वो सीख रहे हैं या ट्रेनिंग ले रहे हैं, तो इसका तो प्रभाव अच्छा पड़ता ही है। बहुत सारी टेक्निक्स है, वो जो मतलब अ, कई तरह के फॉर्म्स हैं ना, जो हम जो सेल्फ टॉट चित्रकार जो हैं वो आसानी से नहीं समझ पाते हैं, हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो ये एक अच्छे टीचर या अच्छे प्रोफेसर के अ, साथ रह के जो आजकल के युवा जो कलाकार हैं, जो आर्ट कॉलेज के हैं, तो उन्हें बहुत अच्छी समझ हो जाती है। प्लस जो ये पाँच साल गुजारते हैं कॉलेज में तो एक बहुत अच्छा प्रैक्टिस होता है और एवरीडे वो लोग क्लास कर रहे हैं तो आर्ट के बारे में उन्हें बहुत ही डीप नॉलेज लेने का एक अच्छा मौका मिलता है।
हम्म।
तो अगर रुचि है उस क्षेत्र में तो मेरा तो सुझाव रहेगा कि क्यों ना एक विधिवत शिक्षा ली जाए, एक फॉर्मली फॉर्मल तरीके से उस चीज़ों को सीखा जाए, तो इसका बहुत प्रभाव पड़ता है। हालाँकि जो नहीं, जिन्होंने नहीं ली है, जो नहीं सीखे हैं और अपना खुद से काम कर रहे हैं, उनको भी उदास होने की ज़रूरत नहीं है। मेहनत तो बिल्कुल, मेहनत का कोई विकल्प नहीं है। तो चाहे हम आर्ट कॉलेज जा रहे हों या ना जा रहे हों, तो एक लगातार काम करना, एक डिसिप्लिन में काम करना और लगातार मेहनत करना, नई नई चीज़ों के साथ एक्सपेरिमेंट करना, ये बहुत ज़रूरी है। ये अंततः लास्ट में ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। सीख के आप छोड़ दें तो फिर आप कहीं के ना रहेंगे, और आप अगर नहीं भी सीखे हों और आप उस पर लगातार काम कर रहे हों तो इसका बहुत फ़ायदा मिलता है।
बहुत अच्छी बात आपने कही कि अगर हम निरंतर अपना प्रयास जारी रखें तो इसका बहुत हमें फ़ायदा मिलता है और आपके जीवन पर उसके प्रभाव दिखते हैं। सोमा जी, आप सीरीज़ पर काम करती हैं, आपने नीली स्त्रियाँ एक सीरीज़ का भी आपने जिक्र किया, आपने अपनी प्यारी सी एक कविता भी हमारे साथ साझा की।
जी। जी।
जानना चाहूँगी कि इसके अलावा भी कोई और ऐसी सीरीज़ है जिस पर आपने काम किया है?
जी बिल्कुल, अ, जैसा कि अ, मैंने कहा था कि मैं सीरीज़ पे काम करती हूँ और नीली होती स्त्रियाँ तो मेरी पसंदा पसंदीदा सीरीज़ में से एक है। इसके अलावा मैं हमारे बिहार के बहुत सारे लोक पर्व हैं जिन्हें जो थोड़े पॉपुलर भी हैं यहाँ भी हमारे बिहार में और बाहर भी, और कुछ ऐसे हैं जो हमारे आजकल के जो बच्चे हैं वो बहुत अच्छी तरीके से उन चीज़ों को नहीं जान रहे, उनके पीछे की कहानी, उनके पीछे का जो महत्व है, उसे करने का वो क्यों हम करते आए हैं, हमारे पूर्वज करते आए हैं या हमारे हम उसे आगे बढ़ा रहे हैं, तो उस पर मैं एक काम कर रही हूँ। तो इस सीरीज़ में मैंने चार पांच काम किया हुआ है। तो सबसे प्रमुखता से छठ पूजा है। छठ पूजा तो बहुत ही पॉपुलर है, ना सिर्फ बिहार में, ऑल ओवर इंडिया और अब तो बाहर ओवरसीज़ भी जी एनआरआई जो हैं वो भी करते हैं।
हम्म।
इस पे मैंने काम किया है। इसके साथ मैंने काम किया है सामा चकेवा। सामा चकेवा हमारे मिथिलांचल का एक पर्व है जो कार्तिक मास में मनाया जाता है। ये भाई बहन का पर्व है। तो इससे जुड़ी बहुत सारी कहानियाँ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं और जो आजकल के जो युवा और प्लस जो छोटे बच्चे हैं वो नहीं जान पा रहे हैं। और मुझे बहुत रिसेंटली मेरा एक एकल प्रदर्शनी मेरी आयोजित हुई थी ललित कला में, तो बहुत सारे दर्शकगण आए थे। तो मुझे थोड़ा सा आश्चर्य हुआ कि हम बिहारी भी जो बिहार में रह रहे हैं वो भी सामा चकेवा या जुड़ शीतल, जुड़ शीतल भी एक पर्व है हमारा, लोक पर्व है जिस पे मैंने काम किया है, उसके बारे में बहुत अच्छी तरह से नहीं जानते हैं, थोड़े इग्नोरेंट हैं लोग।
हम्म।
तो मैं ये काम कर रही हूँ और और भी बहुत सारे जो पर्व हैं उनको लेकर के मैं काम करूँगी जो हम धीरे धीरे भूलते जा रहे हैं और जिनके महत्व को हम अ, इम्पोर्टेंस देना हमने बंद कर दिया है, तो उसको रिवाइव करने के लिए मैं काम कर रही हूँ।
हम्म, हम्म। बहुत सुंदर, ये कितना खूबसूरत विचार है कि जो समाज में ऐसी परंपराएं जो विलुप्त होती जा रही हैं या फिर हमारी जो संस्कृति है वो विलुप्त होती जा रही है, आप उसे पेंटिंग के माध्यम से, अपनी कला के माध्यम से लोगों में उसे आप जीवंत रखने का प्रयास कर रही हैं।
जी, जी। जी और प्रेरणा जी, मैं यहाँ बताना चाहूँगी कि अगर हम डीपली देखें तो हमारे जितने भी ये लोक पर्व हैं ना, वो कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट कंजर्वेशन और प्रोटेक्शन का मैसेज देते हैं। तो पहले के टाइम में जब जो घर की औरतें या लोग कहें इतने पढ़े लिखे नहीं थे, साइंस टेक्नोलॉजी का इतना ज्ञान नहीं था, तो वो नदी, पेड़ पौधे, ज़मीन, इन सबको बचाने के लिए एक न एक पूजा या पर्व को उससे एसोसिएट कर देते थे, जिससे कि वो जनरेशन टू जनरेशन वो पास करे हमारी चीज़ें और उसका महत्व बना रहे।
हम्म, हम्म।
जैसे ये छठ पूजा ही है जो हम नदियों को नदियों में जाके करते हैं और सूर्य भगवान को उदय और अस्त होते हुए जिनकी पूजा करते हैं, तो वो भी एक प्रकृति संरक्षण का ही संदेश देती है। इसी प्रकार हमारा जो वट सावित्री पूजा है, जो बरगद के पेड़ पे पूजा करती हैं सौभाग्यवती स्त्रियां, वो भी हमें कहीं ना कहीं संदेश दे रही है कि हमें वृक्ष को प्रोटेक्ट करना है। हम एक लाल धागा भी बांधते हैं उसके इर्द गिर्द, तो वो एक मैसेज देता है।
हम्म, हम्म।
इसी तरह जुड़ शीतल जो हमारा फेस्टिवल है, वो वाटर कंजर्वेशन और जो हीट गर्मी के महीनों में जो बहुत हीट जनरेट होती है उसको सटल करने का भी मैसेज देते हैं। तो ये मैसेज हमारे पूर्वज हमें एक पूजा या रिचुअल से देते आए हैं, जो हम जो आजकल हम चित्रकार, कवि, लेखक, हम लोगों का ये काम है कि इन चीज़ों को इजी फ्रेंडली वे में इन चीज़ों को हम आगे बढ़ाएं।
बहुत अच्छी सोच है आपकी सोमा जी।
जी, जी।
बहुत अच्छा लगा आपसे ये जानकर कि आप इतनी सारी बातों को गहराई से सोचकर और फिर आप अपना काम कर रही हैं। सोमा जी, आपने जैसे एक सीरीज़ नीली स्त्रियां का जिक्र किया, अभी आपने बताया लोक पर्व को आप संरक्षित करने के लिए या उसके महत्व को बताने के लिए आप उसका पेंटिंग के माध्यम से आप उसे समाज के सामने प्रस्तुत कर रही हैं।
जी, जी। हम्म, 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 जी।
तो अपनी ही कोई और पसंदीदा सीरीज़ से कोई और कविता अगर आप हमारे सामने साझा करना चाहें, आपने लिखी है?
जी, बिल्कुल। कविताएं तो छोटी-छोटी मैंने बहुत सारी लिखी हैं अपनी पेंटिंग्स के ऊपर। बुद्ध और मीरा पे भी मैंने काम किया है। अ, एक कैनवस पे लेकर के मैंने बुद्ध और मीरा पे काम किया और मैंने उसमें दिखाया कि किस तरह बुद्ध और मीरा जो हैं वो दोनों का अम, जैसे बुद्ध भगवान ज्ञान की खोज में गए और मीरा प्रेम की तलाश में थी, तो लेकिन अंततः उन दोनों का जो डेस्टिनेशन था, अंततः उन्होंने निर्वाण पाया अपने खोज के प्रति। तो इस पे मैंने काम किया है, कविता भी लिखी है। और एक मैंने कविता लिखी है हम स्त्रियों के ऊपर कि जो स्त्रियां हैं, हमें सबसे पहले जब खुद को एक्सप्लोर करना है तभी हम बाहरी दुनिया को देख सकते हैं। तो हमारे रूह में, हमारे जो हमारे हृदय के जो कपाट हैं उसे हमें खोलना है। अगर हम उसे खोलें तो व्यापक आसमान जो है हमारा इंतज़ार कर रहा है। तो उस पर एक मेरी दो लाइन की एक कविता है, मैं सुनाना चाहूँगी।
बदन से रूह तक कुछ सीढ़ियाँ बनानी है, अपने अंदर ही कई खिड़कियाँ बनानी है। तो यहाँ ये जो खिड़कियाँ हैं ये हमें रास्ता दिखाएंगी, हमें अपने अंदर की चीज़ों को, जो छुपी हुई चीज़ें हैं जिन्हें हम पहचान नहीं पा रहे हैं, तो उन चीज़ों को ओपन करने के लिए हमें अपने अंदर झांकना होगा और हमारे अंदर जो भी अज्ञानता है उसे हटाना है। तो इस पे मैंने एक पेंटिंग्स भी बनाई है, तो ये भी सीरीज़ है। और मैं एक सीरीज़ का यहाँ जिक्र करना चाहूँगी कि मैंने, जैसा कि मैंने बताया कि कंटेम्प्रेरी आर्ट में आप हम आपको फ्रीडम होता है कि आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसे आप कैनवस पे एक ट्रेडिशनल वे में या एक्सपेरिमेंटल वे में ला सकते हैं। तो एक सीरीज़ मेरी है गेम ऑफ लाइफ। इसमें मैंने बहुत सारी विभूतियाँ हैं, जैसे हमारे गांधी जी हैं, फिर बिहार की हमारी आम्रपाली हैं, फिर सीता हैं, मिथिला क्षेत्र की ही सीता है, मैथिली हैं, फिर अशोका है। इन सबों पे मैंने काम किया है और इनको एक न एक बोर्ड गेम के साथ मैंने एसोसिएट किया है।
हम्म।
जैसे आम्रपाली के साथ मैंने सांप सीढ़ी को दिखाया है। तो मेरा, मैं कहना चाह रही थी कि जो आम्रपाली का जीवन है वो भले ही बहुत ऊंचे स्तर पे बहुत उनका नाम था, वो वैशाली की नगर वधू कहलाई और उन्होंने बहुत सारे नेम एंड फेम देखा अपने टाइम में। तो वो जितना ऊपर गई, नीचे का भी रास्ता उनका वैसा ही बनता रहा, क्योंकि इतना कुछ होते हुए भी कि वो एक नॉर्मल एक स्त्री का जीवन नहीं जी पाए, वो विवाह नहीं कर सकती थी और बहुत सारी बंदिशें थी उनके ऊपर, और उनके वजह से, उनकी सुंदरता रूप के वजह से जो वैशाली है वहाँ युद्ध हुआ और वो बहुत ग्लानि में जी और अंततः उन्होंने बुद्ध भगवान के शरण में अपनी निर्वाण पाया। तो इसको मैंने सांप और सीढ़ी गेम से दिखाया है।
जी, बहुत सुंदर। ये आपके विचार और अपने विचारों का जो ये संयोजन है, आप उसको कला के माध्यम से, अपने अपनी कला के माध्यम से आप उसे कैनवास पर उतारती हैं और बहुत सारा संदेश हमारे जो समाज है, समाज के लोगों के लिए आप प्रस्तुत कर रही हैं।
जी। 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 जी।
सोमा जी, आप कार्यक्रम में आई, आपने अपना इतना कीमती वक्त दिया, बहुत सारी बातें हमारे साथ साझा की, इसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रेरणा जी आपका भी और बिहार बिहान का, जो मुझे यहाँ आमंत्रित करने के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद। हमारी बातचीत हुई अभी सोमा आनंद जी से और अब आपको अलविदा कहने का वक्त हो चला है, लेकिन जाने के पूर्व, आपको अलविदा कहने के पूर्व हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश करते हैं कि आप अपने विचार और अपने सुझाव हम तक ज़रूर पहुंचाएं और इसके लिए आपको नोट करना होता है हमारा पता, ताकि आप उन पते पर हमारे अपने विचार हम तक पहुंचा सकें। हमारा पता है निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र, पटना, फ्रेजर रोड आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at Gmail dot com.